हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Rahul, veterinary physician surgeon pet consultant और डॉक्टर राहुल pet care में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम जानने वाले हैं कि जो parvo का इन्फेक्शन होता है उसमें साइंस कौन से कौन से होती है और हमें ट्रीटमेंट किस तरह करवानी है। तो फ्रेंड, आज हमारे पास बीगल का बच्चा आया है, इसका नाम कोको है। ये बहुत ही प्यारा बच्चा है और आप देखिए कि इसको 45 डेज़ में ही यहाँ पर हमें parvo का इन्फेक्शन लग चुका है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि parvo का इन्फेक्शन जब लग जाता है उसमें साइंस कौन से कौन से होते हैं और उसका ट्रीटमेंट किस तरह करना चाहिए। तो बने रहे हमारे साथ लास्ट तक। तो फ्रेंड, जब भी parvo का इन्फेक्शन लगता है तो सबसे पहले जो छोटे जो बच्चे होते हैं ये खाना खाना छोड़ जाते हैं और पूरी तरह से गुमसुम से बैठ जाते हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखिए, जब भी बच्चा आपका खाना खाना छोड़ देता है और एक कॉर्नर में जाकर रहना स्टार्ट कर रहा है और बिल्कुल ही गुमसुम है, तो इमीडिएटली इसको आप वेट के पास लेके जाना है वहाँ पर और उसको आपको टेस्ट जो होती है parvo की करना ज़रूरी है। सेकंड जो चीज़ है, इसमें डॉग का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, नियर अबाउट 103.5 के ऊपर dogs का इनिशियल स्टेज में टेम्परेचर होता है। सेकंड स्टेज में जब आता है तो उसमें टेम्परेचर थोड़ा सा सबसाइड और डाउन हो जाता है, लेकिन इनिशियल स्टेज में जब भी लग जाता है उसमें टेम्परेचर डॉग को बहुत ही ज़्यादा होता है। तो इसमें हमें सबसे पहले क्या चीज़ दिखनी है कि डॉग को ओमिशन इसमें बहुत ज़्यादा होती है, हाँ, तो कंटिन्यू dogs ओमिशन करती है और डायरिया भी इसमें कंटिन्यू सेट होता है। लेकिन जब भी आपके डॉग को गैस्ट्रो लग जाता है उसमें डायरिया जो होता है टिपिकली डार्क रेड टारिश होती है, क्योंकि इंटेस्टाइन में ब्लड जो होता है वहाँ पर फूटना स्टार्ट हो जाता है और यहाँ से ब्लड की जो पोटी होती है आना चालू हो जाती है। तो इसका वायरस का टिपिकल सिम्टम यही होता है, जो यानी इंटेस्टाइन फॉर्म होता है उसमें डॉग को रेड कलर की पोटी आती है और बहुत ही इसकी स्मेल आती है। ये सबसे टिपिकल इसका सिम्टम है। दूसरी चीज़, ओमिशन बहुत ज़्यादा रहेगी और डिहाइड्रेशन उसी वजह से बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। इस अभी डॉग देख रहे हैं आप, near about second degree of dehydration इसमें है, ऑलरेडी सेट हुआ इस तरह से। तो इसमें अभी हमें क्या क्या करवाना है, तो ट्रीटमेंट में सबसे पहले जो पार्ट होता है आपको यहाँ पर सबसे पहले बच्चे जो होते हैं हमें इसमें आईवी फ्लूइड लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक है। तो बच्चों को हाइड्रेट पर सबसे पहले करो। दूसरी जो चीज़ होती है इसमें बॉडी में सेप्टिसीमिया होने की वजह से इन्फेक्शन हो जाता है, तो इन्फेक्शन कम करने के लिए हमें यहाँ पर एंटीबायोटिक्स यहाँ पर सप्लीमेंट देना बहुत ज़रूरी होती है। उसके बाद मल्टीविटामिन सप्लीमेंशन हमें यहाँ साथ में देना है। dogs को ओमिशन कंटिन्यू होती है तो उसमें आप ओंडेम या फिर आप स्टिमिटल करके जो मेडिसिन आती है या फिर पेरानॉम करके आती है, आप ये यूज़ कर सकते हो। उसके बाद हमें यहाँ पर जो डायरिया काफ़ी सेट हो जाता है तो डायरिया सेट के लिए वो कम करने के लिए हम यहाँ पर आईवी फ्लूइड में आप जो नॉन एरोबिक बैक्टीरिया जो होते हैं, जैसे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया जो होते हैं, उसे कम करने के लिए आप यहाँ पर मेट्रोनिडाजोल करके सोल्यूशन आती है, ठीक है, तो वो आईवी में आप ये दे सकते हो। दूसरी चीज़ हमें यहाँ पर देखनी है, डॉग को अगर वहाँ पर टेम्परेचर अगर है तो टेम्परेचर के लिए भी हमें यहाँ पर डॉग को एंटीबायोटिक जो होता है एनर्जिन लगाइए या फिर आप मिलनेस करके इंजेक्शन ये लगाइए। तो यही जो थेरेपी होती है नियर अबाउट हमें यहाँ पर फाइव डेज से लेकर सिक्स डेज कर, करनी पड़ती है। जनरली ये जो थेरेपी होती है हमें फाइव डेज में अच्छे खासे रिजल्ट आ जाते हैं और डॉग खाना खाना स्टार्ट करते हैं। तो जब भी हम ट्रीटमेंट करते हैं आपको एक बात बहुत अच्छी तरह से ध्यान में रखनी है, डॉग को यहाँ पर आपको बिल्कुल भी वाटर और फूड पूरी तरह से अवॉइड करवाना है। अगर आप वाटर और फूड दे रहे हो तो गट में जैसे ही जाएगा तो इन्फेक्शन उसमें फ्लेयर अप होता है, बढ़ जाता है। इसलिए हमें फाइव टू सिक्स डेज यहाँ पर टोटली यहाँ पर हमें वाटर और फूड बंद करवाना है और डॉग को हमें यहाँ पर near about five to six days continue morning evening fluid पर रखना है। तो ये थेरेपी करने के बाद डॉग यहाँ पर बहुत ही अच्छा हो जाता है। स्पेशली छोटे बच्चों में यहाँ पर हमें इम्यूनोग्लोबिन आते हैं, कैनग्लो पी करके इस तरह से इम्यूनोग्लोबिन आते हैं। तो ये जो इम्यूनोग्लोबिन है ये बहुत ही अच्छे से कारगर तरह से काम करते हैं। तो डॉग को अगर पारो हो जाता है तो इनिशियल स्टेज में आपको यहाँ पर जो स्नैप टेस्ट आती है, स्नैप करके सबसे पहले डायग्नोसिस कर लिए। जैसे डायग्नोसिस में पारो यहाँ पर पॉजिटिव आ जाता है तो पारो इन्फेक्शन के लिए यहाँ पर कैनग्लो पी करके इम्यूनोग्लोबिन लगाइए। इसका डोज जो होता है ये point four milligram पर के जी बॉडी वेट से होता है, ठीक है। सो फ्रेंड, ये जो बच्चा हमारे पास है इसका वेट नियर अबाउट टू के जी है, तो इसको नियर अबाउट पॉइंट फोर मिलीग्राम के हिसाब से यहाँ पर पॉइंट एट एम एल यहाँ पर इसका डेली का डोज बनता है। सो फ्रेंड, ये कैनग्लो पी जो होता है इसका डोज हमने अभी आपको बताया। तो ये जो थेरेपी है हमें यहाँ पर near about five days continue करवानी है, ठीक है। तो अगर डॉग की तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है तो उस टाइम पे आपको ये आईवी एडमिनिस्टर कर सकते हैं, आप इसे I am भी दे सकते हैं, या फिर नॉर्मल अगर है तो यहाँ पर आप एक सबकट भी इसका इंजेक्शन दे सकते हो। तो ये थेरेपी करने के बाद ये नियर अबाउट फाइव डेज कीजिए, आपका डॉग बहुत ही हो जाएगा। अब ये ना हो इसके लिए हमें क्या करवाना है, ठीक है। dogs में अगर आपको यहाँ पर पारो का इन्फेक्शन है तो इसको ना हो इसके लिए सबसे पहले जो चीज़ होती है, आपको पपी जब भी आपके पास आ जाते हैं तो पपी को यहाँ पर फर्स्ट 45 डेज़ को आप पहला शॉट लगवाइए, उसके बाद 21 डेज़ के बाद दो शॉट लगवाइए। तो इस तरह से आपके तीन शॉट्स ये हो जाते हैं। और इंश्योर कीजिए कि ब्रीडर के पास से आपको पपी डीपी वैक्सीन लगवाना बहुत ही ज़रूरी है, वो हुआ है कि नहीं हुआ। जब ये चार शॉट पूरी तरह हो जाएंगे उसके बाद ही आपका पपी यहाँ पर टोटली तरह से प्रोटेक्ट हो जाता है। दूसरी चीज़, जब तक बच्चे का वैक्सीनेशन यहाँ पर पूरी तरह से नहीं हो जाता है तब तक आपके बच्चों को बाहर के डॉग से आप बिल्कुल भी यहाँ पर एक्सपोज मत कीजिए, अदरवाइज को इन्फेक्शन लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। दूसरी चीज़, आप जब डॉग को बाहर घुमाने लेके जाते हो तो उस टाइम पे आपको डॉग को यहाँ पर मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से dogs के मास्क आते हैं तो आप ये मास्क ज़रूर यूज़ कीजिए और आपके डॉग को हेल्दी रखें। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसे लगी हम इनबॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आप चैनल को नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारे नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। फ्रेंड्स, हम यहाँ ऑनलाइन कंसल्टेशन प्रोवाइड करते हैं, तो आपके पेट की अगर छोटी से छोटी बड़े से बड़ी अगर कुछ प्रॉब्लम है तो आ, हमें यहाँ पर नीचे दिए नंबर पर आप हमें अपॉइंटमेंट लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको क्यू आर कोड इस तरह से रिसीव होगा, वहाँ पर आपको हमारी छोटी सी फीस होती है वो पेड करवानी है। उसके बाद हम यहाँ से वीडियो कॉल करके आपके पेट की जो भी प्रॉब्लम है वहाँ पर घर बैठे सॉल्व करवा देंगे और इस तरह से आपको डिजिटल प्रिस्क्रिप्शन भेजेंगे, ठीक है। तो ये यूज़ करने के बाद आपके डॉग की रिकवरी बहुत ही फास्ट होगी। So friends, thanks for watching, stay connected.